हेलो साथियों, मैं ravendra Yadav आपके अपने प्यारे से YouTube channel R.K Study Point पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है कि अपनी रेलवे की जो सीरीज साइंस की चल रही है उसमें हम फिजिक्स में कल जो पढ़े थे वो पढ़े थे सार्थक अंक, कोटिमान और पूर्णांकन। आज मैं उन सभी के क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा और आपको आज एक नया टॉपिक जो होता है अपना त्रुटि, उसके मैं क्वेश्चन कराऊंगा। इसके बाद आपका फाइनल यूनिट एंड मेजरमेंट बिल्कुल फिनिश हो जाएगा। फिर हम कल से एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चंस के बारे में। देखिए आज का पहला क्वेश्चन क्या है, कोई एक संख्या दी है zero point zero seven two double zero में सार्थक अंकों की संख्या कितनी है, सिग्निफिकेंट फिगर पूछे हैं हमसे। तो देखिए मैंने क्या बताया था, मैंने ये बताया था कि जब भी डेसिमल प्रयोग हुआ हो, जब भी डेसिमल प्रयोग हुआ हो तो अशून्य अंक के बाद वाले जो शून्य होते हैं वो सिग्निफिकेंट फिगर होते हैं, और जबकि अशून्य अंक से पहले के नहीं होते हैं। तो देखिए एक तो इसमें सात एक, तो देखिए कितने इसमें सिग्निफिकेंट फिगर होंगे, चलिए समझते हैं कितने इसमें सिग्निफिकेंट फिगर होंगे। तो एक, दो, तीन और चार, कितने होंगे टोटल? चार। ये वाला शून्य सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होगा, सार्थक अंक नहीं होगा, क्योंकि ये अशून्य अंक से पहले है। तो इसमें सार्थक अंकों की संख्या कितनी हो जाएगी? चार। तो कौन सा सही होगा? सी ऑप्शन एकदम सही आंसर है इस क्वेश्चन का। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है, अगला जो क्वेश्चन है वो है त्रुटि से रिलेटेड। त्रुटि से रिलेटेड। अब देखिए त्रुटि को कैसे करते हैं हम। एक वृत्ताकार प्लेट की त्रिज्या एवं प्लेट पर लगाए गए बल के मापन में त्रुटि क्रमशः वन परसेंट, टू परसेंट की अधिकतम त्रुटियां हैं। प्लेट पर लगने वाले दाब के मापन में अधिकतम त्रुटि होगी। तो देखिए प्लेट पर लगने वाला जो दाब होगा वो क्या होता है, दाब एफ अपॉन ए होता है। अरे पी बराबर क्या होता है बताइए, एफ अपॉन ए होता है प्रेशर। अब देखिएगा सुनिएगा, ये प्रेशर लग रहा होगा। अब इसमें कितने परसेंट की त्रुटि है, अब देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूं, पी बराबर एफ तो एफ है ही है, क्योंकि एफ में त्रुटि दे रखी दे रखी है हमें। इसमें क्या हम त्रुटि ये कर सकते हैं, पाई आर स्क्वायर, मतलब एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर. तो देखिए प्रेशर में त्रुटि कितनी आ जाएगी, प्रेशर में त्रुटि आ जाएगी एफ का। तो देखिए एफ में तो त्रुटि कितनी है बताइए, एफ में त्रुटि है वन परसेंट, तो इसको तो वन परसेंट लिख लेंगे। अपॉन देखिए कैसे करेंगे। अब देखिए ये क्या था बताइए, ये घात आगे आ जाती है क्योंकि इसका कांस्टेंट का तो कोई रूल होता नहीं है, तो घात जैसे ही आगे आ जाएगी दो गुणा। अब देखिए इसमें कितने परसेंट की त्रुटि थी, रेडियस में थी आपकी दो परसेंट की त्रुटि। रेडियस में कितनी थी बताइए, दो परसेंट की त्रुटि थी। तो इन सभी को ऊपर ले जाकर जोड़ देंगे, इन सभी को ऊपर ले जाकर जोड़ देंगे तो वन परसेंट ये हो गया। और टू टू जा कितना हो गया? फोर, फोर परसेंट ये हो गया। ध्यान रखेंगे हमेशा त्रुटि में भाग या गुणा कुछ भी नहीं होता है, हमेशा क्या होता है? ऐड। ना तो अंतर करते हैं, ना गुणा करते हैं और ना ही क्या करते हैं, भाग करते हैं, हमेशा जोड़ते हैं। एक परसेंट ऊपर है, दो और दो, दो दूनी चार परसेंट नीचे है, तो टोटल कितना आ जाएगा इसका आंसर? पाँच परसेंट। यानी प्रेशर में कितने परसेंट एरर होगी बताइए? पाँच परसेंट एरर होगी। ठीक है जी। और इसको हम ऐसे भी कर सकते थे कि एफ में कितने परसेंट त्रुटि थी? वन परसेंट प्लस घात आगे आ जाती है, घात दो इंटू हम लिख लेते आर परसेंट ऐसे, तो वन परसेंट तो यही है, प्लस दो इंटू are में कितने परसेंट त्रुटि थी? दो परसेंट। तो देखिए वन परसेंट प्लस दो दूनी चार परसेंट बराबर कितना आ जाता है बताइए? पाँच परसेंट। कितना आ जाता है फाइनल आंसर? पाँच परसेंट। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है? एक गोले की त्रिज्या के मापन में तीन परसेंट की त्रुटि होती है, तो गोले के आयतन में परिकलित त्रुटि ज्ञात कीजिए। देखिए गोले का आयतन क्या होता है? गोले का आयतन क्या होता है? चार बट्टे तीन पाई आर क्यूब, चार बट्टे तीन पाई आर क्यूब. अब इससे तो हमें कोई मतलब है ही नहीं है, हमें आयतन में परसेंट त्रुटि निकालनी है, हमें आयतन में परसेंट त्रुटि निकालनी है, तो डेल्टा बी परसेंट बराबर आप लिख देंगे, पावर आगे आ जाएगी तो थ्री इंटू लिख देंगे आप आर परसेंट, तो delta B percent, delta B percent आपका कितना आ जाएगा बताइए? थ्री इंटू are में कितने परसेंट की त्रुटि है? तीन परसेंट की है, तो तीन का आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो डेल्टा बी परसेंट आपका आ जाएगा, डेल्टा बी परसेंट आपका आ जाएगा नौ परसेंट, यानी नाइन परसेंट इसके वॉल्यूम में एरर होगी। चलिए ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देखिएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, यदि एक घन के आयतन के मापन में छह परसेंट की त्रुटि होती है तो घन की भुजा की माप में कितने परसेंट की त्रुटि होगी? देखिए घन का आयतन क्या होता है, घन का आयतन अगर मैं वॉल्यूम देखूं तो वो होता है भुजा का क्यू। क्या होता है बताइए? भुजा का क्यू। आयतन जो होता है, घन का आयतन होता है वो होता है भुजा का क्यू। अब देखिए अगर मैं डेल्टा we percent देखूं तो बराबर क्या होगा बताइए? तीन इंटू भुजा का परसेंट, यही तो होगा भुजा में जो परसेंटेज एरर है। अब देखिए इसमें आयतन में हमें दे रखी है, आयतन में कितने परसेंट है? छह परसेंट है, छह परसेंट है तो तीन इंटू भुजा में प्रतिशत हमें निकालना है कि कितने परसेंट की एरर होगी साइड में। तो देखिए तीन से ये आप डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा? टू परसेंट, यानी कितना आ जाएगा भुजा में कितने परसेंट की एरर हुई होगी साइड में, साइड में भुजा परसेंट इक्वल टू कितना आ जाएगा आपका? दो परसेंट, यानी भुजा में कितने परसेंट की एरर हुई होगी बताइए? दो परसेंट की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका, सही आंसर है आपका बी ऑप्शन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है अगला क्वेश्चन है, एक गोले की त्रिज्या के मापने में एक परसेंट की त्रुटि होती है। गोले के आयतन को मापने में कितने परसेंट की त्रुटि होगी? गोले का आयतन क्या होता है? चार बट्टे तीन पाई आर क्यू. चार बट्टे तीन पाई आर क्यू, हमें इससे कोई मतलब नहीं होता, केवल घात से मतलब। तो डेल्टा बी परसेंट आप क्या लिख सकते हैं? डेल्टा बी परसेंट आप लिख सकते हैं थ्री, पावर आगे आ जाएगी इंटू आर परसेंट ऐसे लिखेंगे। तो डेल्टा बी परसेंट आपको निकालना है तो वो कितना आ जाएगा? थ्री इंटू आर परसेंट का मान कितना बताइए? आर परसेंट का मान है वन परसेंट। तो ये डेल्टा बी परसेंट कितना आ जाएगा? आयतन में कितने परसेंट की त्रुटि होगी बताइए? थ्री परसेंट। कितना आंसर आ जाएगा आपका? थ्री परसेंट इस क्वेश्चन का एकदम सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसी में अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन ये है, एक गोले की त्रिज्या मापने में तीन परसेंट की त्रुटि होती है तथा द्रव्यमान मापने में दो परसेंट की त्रुटि होती है। द्रव्यमान मापने में कितने परसेंट की त्रुटि होती है बताइए? दो परसेंट की त्रुटि होती है। तो उस पदार्थ के घनत्व को मापने में डेंसिटी में कितने परसेंट की एरर होगी? तो देखिए घनत्व बराबर क्या होता है बताइए? घनत्व, घनत्व डेंसिटी बराबर होता है आपका द्रव्यमान बट्टे आयतन। द्रव्यमान बट्टे में क्या होता है बताइए? आयतन ये होता है। अब देखिए आयतन होता है आयतन, तो देखिए हम द्रव्यमान तो m ही है, द्रव्यमान क्या है m, तो आप क्या लिख सकते हैं? द्रव्यमान m है, आयतन को क्या लिखेंगे? V। अब देखिए, अब देखिए अगर आपको घनत्व डेंसिटी निकालना है तो m को तो m ही रखेंगे, v की जगह आप लिख सकते हैं चार बट्टे तीन pi r cube, pi r cube. अब हमें इसमें डेल्टा रो परसेंट निकालना है। डेल्टा रो परसेंट क्या लिखेंगे? M percent. Delta rho percent को क्या लिखेंगे आप? एम परसेंट अपॉन, ये तो कॉमन, ये तो कांस्टेंट है, इससे तो कोई मतलब ही नहीं है। आप लिखेंगे प्लस, क्योंकि चाहे भाग हो चाहे गुणा हो, त्रुटि हमेशा कहां पहुंचती है? ऊपर। तो three into three into power आगे आ जाएगी, इंटू में क्या लिख देंगे हम? आर परसेंट. तो देखिए डेल्टा रो परसेंट आपका कितना आ जाएगा? डेल्टा रो परसेंट आ जाएगा आपका एम परसेंट कितना है? द्रव्यमान में कितने परसेंट की त्रुटि है? दो परसेंट की त्रुटि है। प्लस थ्री इंटू रेडियस में कितने परसेंट की त्रुटि है? तीन परसेंट की त्रुटि है। तो आप क्या लिखेंगे? तीन तीन नौ और दो कितने हो जाएंगे आपके? ग्यारह। तीन तीन नौ और दो कितने हो जाएंगे आपके? ग्यारह। तो डेल्टा रो परसेंट आप लिख देंगे, डेल्टा रो परसेंट आप लिख देंगे तीन तीन नौ और दो ग्यारह परसेंट, यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका eleven percent. A option will be the correct answer. मुझे आशा है कि ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किसी पिंड के द्रव्यमान तथा चाल की मापों में त्रुटियां क्रमशः, यानी एम में कितने परसेंट की त्रुटि है, एम परसेंट कितना है बताइए, एम में कितने परसेंट की त्रुटि है? दो परसेंट की त्रुटि है। और वेलोसिटी में कितने परसेंट की त्रुटि है? चाल में, चाल में जो आपकी त्रुटि है वो है आपकी तीन परसेंट की। तो काइनेटिक एनर्जी में त्रुटि पूछी है, काइनेटिक एनर्जी तो देखिए गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? के बराबर एक बट्टे दो एम बी स्क्वायर होता है गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला। अब देखिए हम क्या करेंगे, डेल्टा के परसेंट हमें निकालना है। डेल्टा के परसेंट यदि हमें निकालना है तो देखिए हम कैसे लिखेंगे, डेल्टा के परसेंट बराबर होगा आपका M percent, M percent plus power आगे आ जाएगी two into V percent, two into V percent. तो डेल्टा के परसेंट निकालना है अब हमें। एम परसेंट कितना दिया है आपको? दो परसेंट, दो दिया है एम का मान, प्लस दो इंटू are का मान कितने दिया है, मतलब we velocity का मान कितना दिया है? तीन परसेंट, वेलोसिटी का मान दिया है तीन परसेंट। तो ये हो जाएंगे दो परसेंट प्लस दो तीन छह परसेंट और टोटल हो जाएगा आपका डेल्टा के परसेंट जो आ जाएगा, काइनेटिक एनर्जी में जो परसेंटेज एरर होगा वो आपका आ जाएगा एट परसेंट। कितने परसेंट आ जाएगा? Eight percent will be the correct answer होगा इस क्वेश्चन का, सी ऑप्शन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? किसी गोले का आयतन निकालने में अधिकतम कितने परसेंट त्रुटि होगी? यानी वॉल्यूम में किसी गोले का आयतन निकालने में अधिकतम प्रतिशत त्रुटि नौ परसेंट है, यानी डेल्टा बी जो परसेंट है वो है आपका नौ परसेंट। तो पूछा है इसके पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालने में कितने परसेंट की त्रुटि होगी? तो देखिए सबसे पहले, सबसे पहले इसकी रेडियस में त्रुटि पता चल जाए, रेडियस में तो वही आएगा, तीन घात आएगी तो तीन गुणा तीन गुणा आर परसेंट बराबर क्या लिखा है आपका बताइए, तीन गुणा आर परसेंट बराबर नौ परसेंट लिखा है। तो देखिए आर परसेंट का मान कितना आ जाएगा? तीन परसेंट। अरे आर परसेंट का मान कितना आ जाएगा? तीन परसेंट, यानी रेडियस में कितने परसेंटेज की एरर होगी बताइए? तीन परसेंट की। अब गोले का एरिया क्या होता है? Four pi R square, four pi R square. जो गोले का एरिया होता है वो होता है आपका फोर पाई आर स्क्वायर. तो देखिए ये तो कांस्टेंट है, इससे कोई मतलब नहीं है। तो डेल्टा ए परसेंट आपका आ जाएगा टू इंटू पावर आगे आ जाएगी टू इंटू आर परसेंट. तो डेल्टा ए परसेंट जो आपका आ जाएगा वो आ जाएगा टू इंटू आर परसेंट का मान कितना है? आर परसेंट का जो मान है वो था आपका थ्री परसेंट, तो थ्री परसेंट का मल्टीप्लाई कर देंगे तो डेल्टा ए परसेंट यानी गोले के पृष्ठ के जो मापन में जो एरर होगी वो आ जाएगा आपका सिक्स परसेंट। कितना आंसर आ जाएगा आपका इसका? Six percent will be the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है और इतना आसान क्वेश्चन है जिसका कोई जवाब नहीं। ये क्वेश्चन आपको देखने में बहुत बड़ा लग रहा है लेकिन ये बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन है। देखिए एक भौतिक राशि एस है जो एस एक इन राशियों पर इस प्रकार निर्भर कर रही है, यानी एस का जो फॉर्मूला है वो है आपका A Q B square upon C. अब देखिए क्वेश्चन में क्या कहा है, ए बी सी की मापों में क्रमशः त्रुटि एक परसेंट, दो परसेंट और तीन परसेंट है। तो राशि एस के मान में कितने परसेंट की त्रुटि होगी ये पूछा है। तो देखिए, अगर आपको ये फॉर्मूला दिया है और अगर आप डेल्टा एस परसेंट निकालते हैं तो देखिए आपको क्या होगा। पावर आगे आ जाएगी तो थ्री इंटू ए परसेंट लिखेंगे आप, three into A percent plus, हमेशा ध्यान रखें केवल घात का गुणा होता है, बाकी त्रुटि हमेशा जुड़ती है, त्रुटि हमेशा क्या होती है, जुड़ती है। तो टू इंटू बी परसेंट लिख देंगे, प्लस यहाँ कोई घात नहीं है तो इसको भी जोड़ देंगे सी परसेंट। भाग नहीं होता ना गुणा होता और ना अंतर, error always will be added, त्रुटि हमेशा क्या होती है, जुड़ती है। तो डेल्टा एस परसेंट हमें निकालना है, तो देखिए कितना आ जाएगा, थ्री इंटू ए में कितने परसेंट की त्रुटि है, वन परसेंट की, तो आप लिख देंगे one percent plus two into B में कितने परसेंट की एरर है, दो परसेंट की एरर है, तो दो परसेंट लिख देंगे, प्लस सी में कितने परसेंट की एरर है, तीन परसेंट की, तो तीन परसेंट लिख देंगे। इसको सॉल्व कर लीजिए, ये आ जाएगा तीन परसेंट प्लस ये कितना आ जाएगा फोर परसेंट, ये कितना आ जाएगा थ्री परसेंट, कितना हो गया बताइए, टेन परसेंट। टोटल कितना हुआ टेन परसेंट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका ten percent. D option will be the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब देखिए इसमें पूछा है सार्थक अंकों की संख्या, तो मैं कई क्वेश्चन करा चुका हूं आपको, पहली भी क्लास करा चुका हूं सार्थक अंकों की। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए और बताइए इस क्वेश्चन का आंसर कितना आ रहा है, सार्थक अंकों की संख्या बतानी है। बाकी मुझे उम्मीद है कि आपको ये क्लास बहुत अच्छी लगेगी। जय हिंद एंड जय Shri Krishna to all of you.